दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने channel power of my intraday में। दोस्तों देखते हैं कि कल मार्केट में कहाँ मोमेंटम हो सकता है, उसके पीछे रीज़न क्या है। तो चलते हैं चार्ट के ऊपर। दोस्तों ये निफ्टी का चार्ट है पंद्रह मिनट का, जैसे कि मैं कल आपको बताया था उसी तरह से। देखिए मैंने आप लोगों को कल दो तरह से ट्रेड करने के लिए बोला था, मार्केट ने मोमेंटम उसी तरह से दिया। कल मार्केट यहाँ पर क्लोजिंग दिया था, आज गैप डाउन ओपन खुला। गैप डाउन खुलने के बाद ये जो लेवल था इसके ऊपर आपकी बाइंग बनती थी। मार्केट ने इस लेवल को खुलने के बाद यहाँ पर बहुत देर तक सस्टेन किया और जब इसको ब्रेक किया है तो ये इसी ट्रेंड लाइन तक गया है मार्केट। ये देखिए आप, इस ट्रेंड लाइन को ये मार्केट पिछली वाली ट्रेंड लाइन थी उसका काम खत्म हो गया था, ये मैंने नई ट्रेंड लाइन ड्रॉ की है तो इस ट्रेंड लाइन तक गया है। अब मार्केट फिर इसी रीजन में खड़ा है। मार्केट के पास मूवमेंट के लिए ज़्यादा समय नहीं है, इसको कहीं ना कहीं मूवमेंट करना पड़ेगा, या तो ऊपर की तरफ मूवमेंट करेगा या फिर नीचे की तरफ मूवमेंट करेगा। तो अब ये सत्रह नौ सौ अस्सी और ये ट्रेंड लाइन एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस है। आपको कल के दिन क्या करना है, पहले तो ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर लीजिए जैसे मैंने बताया था, और ये सपोर्ट ड्रॉ कर लीजिए। अगर मार्केट कल इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है, ध्यान से सुनिएगा, इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो आप यहाँ पर बाई की पोजीशन <coughs> बना सकते हो। समझने की कोशिश करिए एक चीज़ और, <coughs> मार्केट यहाँ से गिरा है, गिरने के बाद मार्केट यहाँ तक आया है, लेकिन एक्चुअली में इस, इस रीजन से लेके इस रीजन तक मार्केट ने क्या किया है, समय बिताया है। आप देख रहे हैं इस रीजन से इस रीजन तक समय बिताया है। अब मार्केट इस रीजन को निकलकर और इस छोटे से ट्रायंगल में अपना समय बिता रहा है। अब मार्केट को ऊपर की तरफ अगर जाना है तो आप देखेंगे कि मार्केट में एक मूवमेंट आएगा जो मार्केट को इस लेवल तक लेकर आएगा। पहला टारगेट ये रहेगा और दूसरा टारगेट आपका 18,200 का रहेगा। आपको क्या करना है, इस ट्रेंड लाइन के ऊपर निकलने पर बाई करना है, 15 मिनट की कैंडल का एक एसएल डालना है और टारगेट आपका रहेगा, टारगेट मैं आपको बता दूं, टारगेट रहेगा 18,120 का और 18,200 का। ये दो टारगेट के लिए आप ट्रेड कर सकते हो। इसी तरह अगर मार्केट इस 17,980 को कल दोबारा ब्रेक करता है, 17,980 को ये दोबारा ब्रेक करता है, तो यहाँ पर आप एक सेल की पोजीशन लोगे, टारगेट आपका रहेगा सत्रह नौ सौ और सत्रह आठ सौ अड़तालीस, ये आपका पहला टारगेट रहेगा, ये दूसरा टारगेट रहेगा। चांसेस बहुत ज़्यादा है कल मार्केट के अपर साइड मूवमेंट करने के। उसका कारण क्या है, मार्केट ने ये लो बनाया, उसके बाद ये लो बनाया, फिर उसके बाद ये लो बनाया, यानी हायर लो मार्केट बना रहा है, हायर हाई हायर हाई बनाता हुआ मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है। तो कल बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि मार्केट इसको ब्रेक कर सकता है और कल एक्सपायरी भी है, कल एक्सपायरी भी है, तो आप समझ सकते हो कल एक्सपायरी है कि नहीं। एक सेकंड में डेट देख लेता हूँ, मैं आजकल थोड़ा सा बिजी हूँ तो मुझे ध्यान नहीं पड़ रहा है। कल तारीख ग्यारह है, हाँ कल एक्सपायरी है और एक्सपायरी में मार्केट जो है एक डायरेक्शन ले सकता है, ठीक है। तो आप बिल्कुल इसी के अकॉर्डिंग ट्रेड करिएगा। ये निफ्टी की बात हो गई। बैंक निफ्टी को अगर आप देखें ध्यान से तो बैंक निफ्टी में भी एक रेजिस्टेंस है। निफ्टी तो हायर हाई बनाता हुआ ऊपर जा रहा है, लेकिन बैंक निफ्टी को अगर आप देखें तो जब से इसने इस रेंज को ब्रेक किया है, इस रेंज के ऊपर निकला ही नहीं है, मार्केट इसी रेंज में घूम रहा है और इसके पास भी कल मूव करने के अलावा और कोई कारण बचता नहीं है। तो मार्केट में आप देख सकते हो कि कल मार्केट को मूव करने के लिए अगर फ्लैट ओपन होता है तो बहुत बढ़िया, इसको जैसे ही ब्रेक करेगा यहाँ पर आप बाई करोगे, नीचे की तरफ ब्रेक करेगा यहाँ पर आप सेल करोगे। तो ट्रेंड लाइन को ब्रेक करने पर मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा। जो लोग रिस्की ट्रेडर नहीं है, सेफ ट्रेडिंग करना चाहते हैं, वो उनतालीस हज़ार दो सौ पैंतीस के ऊपर बाई करेंगे। आप कहाँ बाई करोगे? बाई करोगे, नोट करके देख लो, रख लो जिससे दिक्कत ना हो। उनतालीस हज़ार दो सौ पैंतीस पर आप बाई करोगे। टारगेट स्टॉप लॉस जो रहेगा आपका वो रहेगा सौ पॉइंट का, आप स्टॉप लॉस रख लीजिए, उनतालीस हज़ार एक सौ पैंतीस का स्टॉप लॉस रख लीजिए। टारगेट वन जो रहेगा वो उनतालीस हज़ार पाँच सौ साठ का रहेगा और टारगेट टू जो रहेगा वो आपका रहेगा उनतालीस हज़ार सात सौ का। ये दो टारगेट के लिए आप यहाँ पर बाई कर सकते हो। एक चीज़ का ध्यान रखना, उनतालीस हज़ार पाँच सौ एक राउंड लेवल है। अगर मार्केट यहाँ पर अटकता हुआ दिखाई दे तो आप एग्जिट भी कर सकते हो। उनतालीस पाँच सौ पे भी एग्जिट करोगे तो आपको 265 पॉइंट्स का फ़ायदा होगा। तो अगर कल मार्केट ऊपर की तरफ जाता है तो उनतालीस पाँच सौ के आसपास ये अटकने की कोशिश करेगा, क्योंकि यहाँ पर ओपन इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा है।
उनतालीस पाँच सौ को ब्रेक ही नहीं कर पा रहा है मार्केट। तो इस तरह से आप ध्यान रखना, अगर उनतालीस पाँच सौ ब्रेक कर दिया तो ये उनतालीस सात सौ और दूस तीसरा टारगेट जो है वो चालीस हज़ार का भी है, चालीस हज़ार तिहत्तर तक भी मार्केट जा सकता है। ये तीन टारगेट के लिए कल आप ट्रेड ले सकते हो बाई साइड में। सेल साइड में आप क्या करोगे, अगर अड़तीस नौ सौ को तोड़ता है तो आप सेल करिएगा, अड़तीस हज़ार नौ सौ पे आप सेल करिएगा, स्टॉप लॉस लगाइएगा उनतालीस हज़ार का, और टारगेट जो वन बनेगा आपका वो बनेगा अड़तीस हज़ार सात सौ का, और टारगेट टू बनेगा अड़तीस हज़ार चार सौ तिहत्तर का। फिर अड़तीस हज़ार पाँच सौ भी एक राउंड लेवल है, यहाँ पर अगर मार्केट अटकता हुआ दिखाई दे तो आप वहाँ पर एग्जिट कर सकते हो। यहाँ से यहाँ तक भी आपको 200 पॉइंट मिल जाएंगे आसानी से, तो इस चीज़ का आप ख्याल रखना। अब बात आती है कि मार्केट गैप अप और गैप डाउन खुल जाता है। अगर मार्केट फ्लैट खुल के ऊपर की तरफ चलेगा तो एक बड़ी रैली देगा, अगर गैप अप खुलता है तो आपको ध्यान रखना होगा पहले पंद्रह मिनट की कैंडल, इस पंद्रह मिनट तक आपको कोई ट्रेड नहीं करना है। उस कैंडल के बनने के बाद अगर मार्केट अपर साइड जाए, इसका हाई ब्रेक करे तो आप बाई करिएगा, लोअर साइड आए तो आप सेल करिएगा। बिल्कुल सिंपल तरीके से जितना अच्छी तरह हो सकता है मैंने आपको समझा दिया है। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया हो। ना समझ में आया हो वीडियो को बार बार देखो, कल आप पाओगे कि मार्केट में जो मैंने बताया मार्केट उसी तरह से बिहेव किया। तो ये टारगेट आपको कल मार्केट में मिलेंगे, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, शेयर करिए और इसी के साथ मैं वीडियो समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।